अच्छा बनारस से एक गीतकार आया था जिसने अपना पहला गीत लिखा भोचपुरी में और आज इतना अच्छा संजोग है कि वो गाया था श्री सुरेश वाड़कर जी ने और आज उन्ही के आज इवासन में हम उस गीतकार को सेलिबरेट करेंगे ओले-ओले से लेकर परदेसी परदेसी तक घूंगट की आर्ट से लेकर क्रेजी किया रे तक हमने नाचने गाने गुनगुनादे पर जिसने मजबूर किया वो नाम था समीर अचा वैसे तो समीर के गीतों के बारे में कौन नहीं जानता पर क्यूंकि आज हमें काफी डीटेल में बोलना था तो मैंने गूगल पे सर्च किया और मैंने फिल्मों के नाम पढ़ती जा रही हूं नो एंट्री फिदा देवदास सावरिया कुछ कुछ होता है हमेरा ही प्यार के लिस्ट खतम ही नहीं हो रही तो मेरी नजर अचानक उपर गई जहां लिखा था ड्यू तो इस लॉंग वर्क दस लिस्ट इस लिस्ट इस के आगे उनके जितने भी सम्मान गिनाऊंगी छोट करते लगेंगे मैं दीपक को मंच पर बुलाते हूं जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए दीपक का लट सलीब्रेट गीतकार समीर टुड़े कि तेरे नार हमने किया है जीवन अपना सारा सनम जीवन अपना सारा सनम जीवन आपने कि अफ्वान श्त्रीयकाल नमस्का क्या बात है तुमसे मिलना बाते करना बड़ा अच्छा लगता है तुमसे मिलना बाते करना बड़ा अच्छा लगता है क्या है ये क्यों है ये क्या कबर हां मगर जो भी है बड़ा अच्छा लगता है तुमसे मिलना बाते करना बड़ा अच्छा लगता है आप तालिया बजा देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा मेरे लिए तेरी छोटी छोटी बात तेरी हालेत मुलाकार तड़बाए मुझे को लम्हा लम्हा तेरा सार लम्हा लम्हा तेरा सार क्या है ये क्यों है ये क्या कबर हां मगर जो भी है बड़ा अच्छा लगता है तुमसे मिलना बाते करना बड़ा अच्छा लगता है बहके बहके मेरे दिल मैं की मैं की मेरी शाग कर्या चलते सदा मैं तो लिखू तिरा ना क्या है ये क्यों है ये क्या खबर हां मगर जो भी है बड़ा अच्छा लगता है तुमसे मिलना बाते करना बड़ा अच्छा लगता है तुमसे मिलना बाते करना बड़ा अच्छा लगता है हाँ अच्छा लगता है ला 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 थैंक्यू